जय जय श्री हरिवंश, प्रणाम। आप सबके हृदयस्थ हित प्रभु को नमन करते हुए आज के संवाद को आरंभ करता हूँ। आज पहला प्रश्न आया है मेरे पास नई दिल्ली से। एक युवक का प्रश्न है। आप कहते हैं, मेरी उम्र 20 साल है, सत्संग में रुचि है, प्रभु चरणों में प्रेम भी, पर दीक्षा के संबंध में व्याकुलता है कि नियम पालन हो पाएंगे या नहीं, समय कैसे मिलेगा, क्योंकि देश की सेवा का सपना भी है। देखिए, वैसे तो जब तक मन पूर्ण रूपेण दीक्षा के लिए तैयार न हो जाए तब तक इसमें शीघ्रता नहीं करनी चाहिए, लेकिन एक छोटी सी बात मैं अपनी ओर से आपको ज़रूर कहना चाहूँगा कि दीक्षा हो जाने से कहीं आपकी किसी व्यवहार में बाधा पड़ेगी ऐसा नहीं है। यही भ्रम बहुत से साधकों को भ्रमित करता आया है, जबकि जैसे एक व्यक्ति आध्यात्मिक दृष्टि से भीतर से सबल होता है, सुदृढ़ होता है, उसका व्यवहार और कुशल हो जाता है। जब एक व्यक्ति की आध्यात्मिक शक्तियां जागृत होती है तो व्यवहार जगत में, इस संसार में वो और श्रेष्ठ व्यवहार कर पाता है और श्रेष्ठ आचरण कर पाता है। बल्कि मैं तो ऐसा कहना चाहूँगा कि एक आध्यात्मिक व्यक्ति ही तो संसार में सत आचरण करके, श्रेष्ठ आचरण करके दूसरों के लिए आदर्श बन सकता है। One can be a role model for this world if one is spiritually awakened, enlightened and and strong. तो आपने कहा कि दीक्षा के संबंध में अभी व्याकुलता है, थोड़ी दुविधा है, तो मैं आपको कहूँगा कि आप थोड़ी अभी प्रतीक्षा करिए, जब मन पूर्ण रूपेण तैयार हो जाए तभी किसी से दीक्षा लीजिए। हाँ, पर ये विचार अपने मन में न लाइए कि दीक्षा से किसी व्यवहार में या किसी कार्य में बाधा पड़ सकती है। मेरा अनुभव तो ये कहता है कि भगवत चरणारविंद में आश्रित होने से, शरणागत होने से व्यक्ति की शक्ति, उसका बल, उसकी बुद्धि, उसकी विद्या और प्रखर होती है और सुदृढ़ होती है और जागृत होती है। अगला प्रश्न मुझसे पूछा है किसी ने जालंधर से। आप पूछते हैं, और संयोग से ऐसा प्रश्न आज तीन लोगों ने पूछा है। तो आपने पूछा है कि कुंभकर्ण और विभीषण में से कौन श्रेष्ठ था, क्योंकि विभीषण ने लंका का सारा भेद श्री राम जी को बताकर उनकी मदद की, चूंकि कुंभकर्ण ने भ्रातृ प्रेम और पारिवारिक कर्तव्य निभाया। देखिए, एक साधारण धर्म होता है, एक विशेष धर्म होता है और एक परम धर्म होता है। साधारण धर्म के सामने यदि विशेष धर्म हो तो साधारण धर्म को त्याग कर दिया जाता है, और परम धर्म के सामने विशेष धर्म भी छोड़कर उसी परम धर्म का पालन किया जाता है। जैसे परिवार आदि के प्रति आपका जो, समाज आदि के प्रति आपका मेरा जो कर्तव्य है वो साधारण धर्म है। उसके बाद विशेष धर्म क्या है? विशेष धर्म ये है कि अपने जीवन का सदुपयोग करते हुए अधिक से अधिक लोगों को आपका लाभ मिल सके, आपके गुण का, आपकी बुद्धि का, आपके साधन का लाभ मिल सके, ये विशेष धर्म है। और परम धर्म है आत्मकल्याण करना। तो पहले तो धर्म को ही विस्तृत रूप से समझ लेना बहुत आवश्यक है। धर्म की गति बड़ी सूक्ष्म है। भीष्म पितामह जीवन भर यही कहते रहे कि मेरा प्रण है कि मैं हस्तिनापुर के राज सिंहासन की रक्षा करूंगा। पर श्री कृष्ण ने उनसे कहा, यदि हस्तिनापुर का राज सिंहासन अधर्म के पक्ष में खड़ा हो जाए तब यह धर्म नहीं रहता कि अधर्म का साथ दिया जाए। आप देखिए, जब कुंभकर्ण को जगाया गया निद्रा से और कुंभकर्ण को यह बताया गया कि आपको इस प्रकार युद्ध में जाने के लिए जगाया गया है असमय, तो जागते ही कुंभकर्ण ने क्या कहा था कि क्या रावण की मति मारी गई है जो साक्षात जगदम्बा को हर लाया। और आप सब जानते हैं कि कुंभकर्ण ने रावण को समझाने का भी प्रयास किया, पर रावण नहीं माना। विचार करिए, कुंभकर्ण जानता था कि सत्य क्या है, धर्म क्या है, और दूसरी ओर कुंभकर्ण के सामने था अपने भाई का प्रेम। विचार करिए, धर्म श्रेष्ठ है, सत्य श्रेष्ठ है, या संसार का कोई मोह और आसक्ति से जनित संबंध श्रेष्ठ है? निश्चित रूप से धर्म श्रेष्ठ है। अंगराज कर्ण ने भी यही किया। अंगराज कर्ण ने भी कुछ ऐसा ही किया। श्री कृष्ण ने समझाया कि अंगराज आप अधर्म के पक्ष में खड़े हैं, पर अंगराज कर्ण जीवन भर यही कहते रहे कि मेरे मित्र ने असमय मेरी सहायता की है, मैं उसका साथ नहीं छोड़ सकता। जबकि दुर्योधन ने कर्ण की सहायता नहीं की थी। दुर्योधन ने तो कर्ण की वीरता, कर्ण की विद्या देखकर केवल उसे अपने पक्ष में किया था ताकि कभी कल कर्ण मेरे काम आ सके। दुर्योधन ने जो दिया था वो तो स्वार्थ के वशीभूत होकर दिया था। तो धर्म को सही प्रकार से समझ लेना बहुत आवश्यक है। और अब आती है बात सार की, जहां प्रभु खड़े हैं वही धर्म है, और जहां धर्म है वही जीवन की जय है। जिस जिसने प्रभु से मुख मोड़कर, जिस जिसने प्रभु से मुख मोड़कर और भूल और भ्रम में पड़कर धर्म के स्थान पर अधर्म का साथ दिया है, उसको जीवन में कभी यश नहीं मिला, उसका जीवन अंत में अंधकार के गर्त में ही पड़ा है। इसलिए सीधी सी बात है भाई, हमारे बाबा तो कहते थे जहां श्री कृष्ण खड़े हों बस वही धर्म है, जहां श्री राम खड़े हैं वही धर्म है। भक्ति यही सिखाती है कि जिस पक्ष में प्रभु खड़े हैं वही वही धर्म का पक्ष है। अगला प्रश्न मुझसे पूछा है किसी ने मुंबई से। आप पूछ रहे हैं कि आप हमेशा कहते हैं कि कुछ ऐसा कर जाइए कि गुरु के विचारों में कहीं आपका स्थान बन जाए, उसके संकल्प में आपका स्थान बन जाए, पर जब अपनी ओर देखती हूँ तो ऐसी कोई उम्मीद नजर नहीं आती कि मुझसे कभी ऐसा कुछ बन पाएगा। आ, अपनी ओर देखकर, अपनी ओर देखकर ऐसा भाव मन में आना, मैं कहूँगा कि ये स्वस्थ लक्षण है। इसे ही कहीं ना कहीं विनम्रता कहते हैं, इसे ही कहीं ना कहीं दैन्य कहते हैं। जीव अपनी ओर देखे तो वस्तुतः वस्तुतः कभी संभावना नहीं है कल्याण की। कल्याण जब जब हुआ है तब प्रभु के स्वभाव की ओर देख के हुआ है, प्रभु की दया और प्रभु की करुणा की ओर देख के हुआ है। आ, आपने मुझसे पूछा है तो आपका प्रश्न पढ़ के मैं आपको इतना अवश्य कह सकता हूं, आप अपने गुरु के बताए मार्ग पर चलती रहिए और कृपा पात्र सोई जानिए जो आज्ञावर्ती हुए। गुरु के सिद्धांत का, गुरु के विचार का पूर्ण रूपेण पालन करिए, एक दिन अवश्य आप गुरु की कृपा की पात्र बनेंगे। इसके बाद मेरे पास आ, कुछ एक प्रश्न आए हैं जो लगभग लगभग एक से हैं और सभी के सभी प्रश्न दीक्षा से संबंधित हैं। आ, सब लोग मुझसे ये पूछना चाह रहे हैं कि आप तो सदा कहते हैं कि गुरु को मन देने से दीक्षा हो जाती है, पर कल आपने कहा कि गुरु से दीक्षा लेना आवश्यक है, तो कहीं ना कहीं भ्रम हो रहा है। इसमें कोई भ्रम की बात नहीं है। जब मैंने कहा कि गुरु को मन देने से दीक्षा होती है तो दीक्षा तो होती है ना, जिसको भी आप मन देते हैं उसको आप अपना गुरु तो स्वीकार करते हैं। हाँ, ये बात दूसरी है कि आपकी दीक्षा किस विधि से हुई है। आज मेरे पास कम से कम सौ के करीब प्रश्न आए हैं जो दीक्षा से संबंधित हैं। देखिए, मैं आपको एक बात स्पष्ट रूप से निवेदन करना चाहता हूं। पहले समझिए दीक्षा होती क्या है। दीक्षा में दो बातें हैं, एक दिशा और एक शिक्षा। सबसे पहले तो उसी को गुरु रूप में वर्ण किया जा सकता है, उसी के प्रति समर्पित होना चाहिए जिसका भाव आपके भाव सा हो, आपका भाव जिसके भाव सा हो। अर्थात अध्यात्म की जिस दिशा में आपको जाना हो वही उसी दिशा में वो व्यक्ति, उसी दिशा में वही संत, वही भक्त आगे गया हो। तो सबसे पहले तो आपकी और आपके गुरु की दिशा एक सी होनी आवश्यक है। जैसे मैं आपको थोड़ा और स्पष्ट करके बताता हूं कि आ, मान लीजिए किसी को श्री राम का रूप प्रिय लगता है, किसी की निष्ठा श्री राम के चरणों में है और आ, बहुत प्रगाढ़ संस्कार है किसी का श्री राम के चरणों के प्रति, तो मेरा कहना यह है कि आपको मंत्र, दीक्षा, शिक्षा उसी से लेनी चाहिए जिसकी पहले से श्री राम के चरणों में ही रुचि हो, उसी भाव में उसे कोई सिद्धि, उसी भाव में उसे परिपक्व अवस्था प्राप्त हुई हो। ऐसे ही गुरु से दीक्षा लेना लाभदायक होता है। बहुत से लोग मेरे पास आते हैं जिनकी कहीं किसी अन्य इष्ट में रुचि है, लेकिन उन्हें सत्संग सुनना अच्छा लगता है। तो सुनने में आ, सुनने में कोई कोई हानि नहीं है, खूब अच्छे से सुनिए, श्रवण करिए, लेकिन गुरु वही होना चाहिए जिसका भाव आपके भाव के अनुकूल हो, आपका भाव जिसके भाव के अनुकूल हो, भाव की दिशा दोनों की एक सी होनी चाहिए। यदि आप, आपका मन श्री कृष्ण की ओर है, मैं तो कई बार आपसे कहता हूं, ये जो भिन्न भिन्न आचार्यों का प्रागट्य होता है इसीलिए तो होता है। प्रभु तो दो नहीं है, सत्य तो दो नहीं है, धर्म की परिभाषा दो नहीं हो सकती, सभी के लिए एक सी है। पर ये जो भिन्न भिन्न रूपों में ये प्रभु आचार्य का रूप लेकर प्रकट होते हैं, उसका एक ही कारण है, क्योंकि भिन्न भिन्न रुचियां हैं आपकी मेरी, जन्म जन्मांतर के संस्कार अलग अलग हैं। कल भी शायद मैंने कहा था, आप और मैं नहीं चुनते कि आपको किसका भजन करना है, पूर्व का ये संस्कार निश्चित करता है कि कहां तक आकर आप और मैं पहुंचे हैं। जैसे आज मुझसे किसी माता ने पूछा कि जप अच्छा लगता है, माला से स्मरण अच्छा लगता है, श्रवण अच्छा लगता है, पर अभी युगल सेवा में रुचि नहीं है। कोई बात नहीं, जहां तक सहज आप चल पा रहे हैं वहीं तक आप चलिए। जप की कृपा से, श्रवण की कृपा से जब आपके भीतर की भूमिका तैयार हो जाएगी तब आप सेवा में भी प्रवृत्त हो सकते हैं। तो सबसे पहले तो देखिए, दिशा एक हो तभी शिक्षा लेने का लाभ है, और ये दिशा और शिक्षा ये दोनों मिलकर ही दीक्षा कहलाते हैं। हमारे श्री ध्रुवदास जी कहते हैं कि गुरु, इष्ट, मंत्र और फिर उसी के अनुरूप रसिकों का संग हो, ये ये चार स्तंभ हैं उपासना के: गुरु, इष्ट, मंत्र और रसिकों का संग। यदि आपका इष्ट मान लीजिए श्री कृष्ण है, तो फिर गुरु भी श्री कृष्ण चरणाश्रित हो, मंत्र भी श्री कृष्ण परक हो, और उसी के अनुकूल श्रवण, कथन, स्मरण आप करें, तभी आपकी भावना परिपक्व हो सकती है, तभी आपकी भावना शुद्ध हो पाएगी, तभी मन स्थिर हो पाएगा। तो ये प्रश्न मेरे पास आज बहुत से आए दीक्षा से संबंधित, तो मैंने थोड़ा इस विषय को स्पष्ट करके कहा कि दीक्षा निश्चित रूप से अपना मन देने से हो जाती है। दीक्षा की विधियां बहुत हैं, केवल कान में मंत्र देना, गले में तुलसी की माला पहनाना ही दीक्षा नहीं है, वो भी दीक्षा है। गुरु समर्थ हो तो केवल दृष्टि से दीक्षित कर सकता है, अपने संकल्प से दीक्षित कर सकता है, अपने विचार से दीक्षित कर सकता है। बहुत से लोग ऐसे हैं जिनका जीवन में मुझसे कभी मिलना नहीं हुआ, लेकिन वो केवल सत्संग का श्रवण करके और उस सत्संग से अनुकूल अनुरूप भाव का चयन करके भजन करते हैं। और मैंने तो कई बार कहा, मैं आपको शिष्य मानूं तो संबंध नहीं बनेगा, आप स्वीकार कर ले तो संबंध बन जाएगा। तो यदि आपने पूर्ण रूपेण मन दे दिया है, फिर कोई दुविधा नहीं है, फिर कोई द्वंद्व नहीं है, आपकी दीक्षा हो चुकी है। आ, हाँ, एक बात है, दीक्षा होनी आवश्यक है, वो किसी भी विधि से हो, उसकी कोई एक विधि नहीं है, लेकिन दीक्षा होनी आवश्यक है। किसी ना किसी के प्रति आपका मन समर्पित होना आवश्यक है। जैसा आज मुझसे किसी ने प्रश्न किया है, शायद आप दिल्ली से हैं, आपने कहा कि मैं सीए कर रहा हूं, लेकिन जब भी भाव की भक्ति की कोई बात आती है तो मेरे मन में बहुत सारे प्रश्न खड़े हो जाते हैं। I I start arguing with people, मैं लोगों से आर्ग्यूमेंट करना शुरू कर देता हूं, और जबकि कहीं ना कहीं ये <clears throat> जानता हूं कि भगवान को बुद्धि से समझा नहीं जा सकता, तो क्या कभी मुझे भक्ति प्राप्त होगी? यहां पर आकर गुरु की आवश्यकता पड़ती है, यहां पर आकर एक समर्थ गुरु की आवश्यकता पड़ती है, जब वो शक्तिपात करता है आप पर, अपने शब्दों से, अपनी दृष्टि से, कभी-कभी अपने स्पर्श से, कभी-कभी अपने विचार से, कभी-कभी अपने मौन संकल्प से गुरु शक्तिपात करता है और एक योग्यता प्राप्त होती है भजन की। आप लोग मुझे बरसों से सुन रहे हैं, मैंने सदा कहा कि आ, हो सकता है दीक्षा में गुरु आपको आ, वही जपने के लिए कहे जो आप पहले से जप रहे हो, लेकिन दीक्षा के बाद एक परिवर्तन आता है कि उसमें फिर गुरु के संकल्प की शक्ति मिलती है, उसमें गुरु के संकल्प की ऊर्जा मिल जाती है, आपकी भावना स्थिर होने लगती है, आपका मन पवित्र होने लगता है, मल विक्षेप से रहित होने लगता है। तो दीक्षा को समझ लेना आवश्यक है। हाँ, लेकिन इतना अवश्य है, दीक्षा उसी से ली जानी चाहिए जिसकी भावना आपकी भावना रुचि के अनुकूल हो, आपका मन जिसकी भावना के अनुकूल हो। बहुत बार ऐसा प्रश्न आता है, ऐसी दुविधा आती है कि भजन तो हम श्री राम का करते हैं, लेकिन गुरु भाव आप में है। तो मैं उन लोगों से ये निवेदन करना चाहूँगा, उन साधकों से ये कहना चाहूँगा, आप श्रवण करते रहिए, लेकिन आपको जो उपासना की विधि है वो तो अपने भाव के अनुकूल किसी आ, किसी संत से, किसी भक्त से ही ग्रहण करनी चाहिए, तभी उपासना में सिद्धि मिलती है। ये नियम है, इसको आप और मैं कोई परिवर्तित नहीं कर सकता। अगला प्रश्न मुझसे किसी ने पूछा है लखनऊ से। आप पूछ रही हैं कि आ, आप कहते हैं कि कुछ पल एकांत हो, पर वो एकांत है क्या? क्योंकि जब भी उस एकांत में बैठती हूँ तो बहुत कोलाहल मन में होता है, जिससे मन घबरा जाता है। तो वास्तविक एकांत हो ऐसा क्या करूँ? बड़ा अच्छा प्रश्न है। आ, सबसे पहले तो अच्छा लगा मुझे कि आपने वस्तुतः बैठने का प्रयास किया मेरी बात सुनकर, और जो आपने कहा जो आपने कहा बिल्कुल ठीक ऐसा ही घटता है, ऐसा ही घटेगा और कुछ काल तक घटता रहेगा जब जब आप एकांत में बैठने का प्रयास करेंगे। इसीलिए तो मैं बार बार आपसे कहता हूं कि अपने भीतर उतर कर, आपके भीतर उतरने की आज्ञा, आपके भीतर उतरने की शक्ति केवल आपके पास है, आपको ही ये कार्य करना पड़ेगा। मन के कक्ष में जन्म जन्म की धूल जमी है, और जैसे जब एक धूल भरे कक्ष को जब आप साफ करने के लिए जाते हैं तो क्या होता है, आप जाते हैं धूल भरे कक्ष को साफ करने के लिए और कुछ देर के लिए तो आप भी धूल से भर जाते हैं। अब कोई ये कहे कि भाई गए तो थे सफाई करने, आप तो खुद धूल से भर कर आ गए, लेकिन आ, कुछ काल के परिश्रम के बाद कक्ष भी साफ हो जाता है और बाहर आकर आप भी स्नान करके स्वच्छ हो जाते हैं, शुद्ध हो जाते हैं। तो बिल्कुल ये ऐसी ही स्थिति है, भीतर जन्म जन्मांतर के संस्कार जमे पड़े हैं। जब आप ए, जब आप एकांत में उतरकर, जब आप अपने भीतर उतरकर एक दृष्टा की भांति खुद को देखने का प्रयास करते हैं, नाम जप से, आत्मचिंतन से जब आप उन संस्कारों की धूल को हटाने का प्रयास करते हैं, तो एक बार तो आप भी उस धूल से भर जाएंगे। इसीलिए मैं सदा कहता हूं कि साधक के लिए आरंभिक जो कुछ काल होता है वो बड़ा सुखद नहीं होता, वो कठिन होता है, वो कठोर होता है। गुरु की कृपा का आश्रय लेकर, प्रभु के नाम का सहारा लेकर, डरिए नहीं, घबराइए नहीं। और जैसा आपने कहा बिल्कुल ठीक ऐसा ही होता है। बहुत कोलाहल है भीतर, बहुत कोलाहल है, घबरा सकते हैं आप, घबरा सकते हैं आप, भय का होना बड़ा स्वाभाविक है, लेकिन घबराइए नहीं, डरिए नहीं। अपने गुरु की कृपा का आश्रय लेकर भगवान नाम जपते जपते कुछ समय तक इस स्थिति का सामना करिए, दो दो हाथ करिए इस स्थिति से, जूझिए, आप जीत जाएंगे। एक दिन आप देखेंगे कि वो मन का कोलाहल है वो धीरे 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 शांति के संगीत में परिवर्तित होता जा रहा है। आप बिल्कुल सही मार्ग पर हैं, इसी मार्ग पर आगे बढ़िए, पर अपने गुरु की कृपा का और भगवान नाम का आश्रय लेकर, आधार लेकर आपको बहुत बहुत शुभकामना। एक बड़ा अच्छा प्रश्न आया है मेरे पास अहमदाबाद से। आपने पूछा है, राम राम जी, आप पूछ रहे हैं कि राम जी जब वन में जा रहे थे तब सीता जी हट करके साथ गईं, अयोध्यावासी को साथ जाना था पर श्री राम जी रात के अंधेरे में छोड़कर चले गए। भरत जी लेने गए तो राम जी ने अपनी समझाकर और अपनी चरण पादुका दे दी, बता दिया कि साधक का जीवन किस प्रकार होना चाहिए। और लक्ष्मण जी लक्ष्मण जी को अपने साथ ले जाने के लिए एक बार भी प्रभु ने मना नहीं किया। तो कृपा करके समझाइए साधक किसकी तरह होना चाहिए? सीता जी की तरह होना चाहिए, लक्ष्मण जी की तरह होना चाहिए, अयोध्यावासियों की तरह होना चाहिए या भरत जी की तरह होना चाहिए? बड़ा अच्छा प्रश्न आपने पूछा। आ, मैं आपको कहूंगा कि साधक में ये चारों भाव होने चाहिए। सीता जी की तरह, सीता जी की तरह साधक के मन में ये प्रण हो कि एक क्षण के लिए भी मन से प्रभु का चिंतन नहीं छोड़ेंगे, मन से प्रभु का साथ नहीं छोड़ेंगे। अयोध्यावासियों की तरह साधक में, अयोध्यावासियों में तरह साधक में प्रतीक्षा करने का भाव होना चाहिए कि एक दिन प्रभु, एक दिन प्रभु हमारे मन की अयोध्या नगरी में भी आएंगे, हमारे भीतर भी दीपावली का प्रकाश का उत्सव होगा। भरत जी की भांति, भरत जी की भांति प्रभु के चरणों का आश्रय लेकर, आधार लेकर अपने संसार के कर्तव्य का भी, संसार के कार्य का भी बड़ी निष्ठा से, बड़ी निष्ठा से उसका पालन करना चाहिए। और लक्ष्मण जी की भांति, लक्ष्मण जी की भांति तत्सुख सुखित्वम का भाव मन में धर के सतत प्रभु की सेवा और प्रभु का स्मरण भी एक साधक के जीवन में होना चाहिए। बड़ा अच्छा प्रश्न लगा मुझे कि चारों में से कैसा हो साधक, तो मैं कहता हूं थोड़ा थोड़ा चारों के जैसा हो। अगला प्रश्न मुझसे पूछा है किसी ने दिल्ली से। आप पूछ रही हैं कि आ, प्रेम में परंपरा का पालन करना आवश्यक क्यों है? पूछा जाता है आप किस परंपरा से हैं, अगर आप बिहारी जी आते हैं तो आप राधा वल्लभ क्यों जाते हैं? क्या संतों में भेद होता है? क्या प्रभु में भेद है? जब गोपी ने पाया, मीरा ने पाया, तो क्या किसी परंपरा से पाया? प्रेम तो सब परंपराओं को तोड़ देता है। क्यों ये प्रश्न है कि आप वहाँ जाते हैं, वहाँ क्यों नहीं जाते, वहाँ क्यों नहीं जाते, वहाँ क्यों जाते हैं? ऐसा प्रश्न मेरे पास आया, बड़ा अच्छा प्रश्न है। ऐसी दुविधा बहुत सारे साधकों के सामने आती है। देखिए, बहुत सारी चीजें, बहुत सारी चीजें आपकी और मेरी खड़ी की हैं, बहुत सारी दीवारें आपकी और मेरी बनाई हैं। लेकिन मैं एक बात यहां पर जरूर निवेदन करना चाहता हूं कि संप्रदाय किसी द्वंद्व या दुविधा के लिए नहीं बनाए गए। संप्रदाय is like a school. For example, you want to study, you want to educate yourself, you would have to take admission in an institution. आपको किसी आ, किसी संस्थान में, किसी विद्यालय में प्रवेश लेना पड़ेगा ना। प्रत्येक स्कूल पढ़ाई करा रहा है, अपने तरीके से करा रहा है। प्रत्येक स्कूल का अपना टाइम टेबल होता है, प्रत्येक स्कूल के अपने कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, प्रत्येक स्कूल की अपने कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं। ऐसे ही जो प्रत्येक संप्रदाय है उसका उद्देश्य कुछ और नहीं है, उसका उद्देश्य यही है कि आप और मैं, आप और मैं सही दिशा में सही तरीके से आगे बढ़ पाएं। जो वस्तु आपको मुझे प्राप्त करनी है वो आप मैं ठीक तरीके से आप और मैं प्राप्त कर पाए। संप्रदाय is like a disciplined way, a disciplined way to move forward on the path of spirituality. पर हुआ क्या कि uh, पिछले कुछ uh, समय में ये बात बहुत बढ़ती चली गई और संप्रदाय, ये मेरा संप्रदाय, ये तेरा संप्रदाय। पर मुझे ऐसे लगता है कि साधक को कभी किसी में भेद बुद्धि नहीं करना चाहिए, प्रभु के किसी रूप में भेद बुद्धि नहीं होनी चाहिए। आपको जो रूप प्रिय लगे उस रूप को, उस रूप को निहारते रहिए, उस रूप का भजन करते रहिए। कोई छोटा नहीं है, कोई बड़ा नहीं है, अपने अपने स्थान पर सब संप्रदाय, सब संत, सब मत कहीं ना कहीं सत्य की ओर ही इंगित करते हैं। आपको मुझे जो रुचे, आपको मुझे जो रुचे उसका सम्यक प्रकार से अनुपालन करना चाहिए, उसका सम्यक प्रकार से अनुशीलन करना चाहिए। We should follow, we should follow what we want to follow, but honestly, totally, actually. हाँ, इतना जरूर है कि आ, इस, इस बात में there is a very thin line. इतना ज़रूर आपको मुझे समझना पड़ेगा कि अच्छा यही है कि आ, किसी की बात को आ, ना अच्छा ना बुरा कहते हुए जो मार्ग आपको मिला है उस पर पूरी निष्ठा से आगे बढ़ा जाए। तो ऐसा कुछ नहीं है। आ, मुझे लगता है कि प्रेम की अपनी ही एक परंपरा है, वो किसी परंपरा को नहीं मानता, प्रेम की अपनी एक परंपरा है। और आपने बिल्कुल ठीक कहा, गोपी ने भी उसी प्रेम की परंपरा से श्री कृष्ण को पाया, मीरा ने भी उसी श्री प्रेम की परंपरा से श्री कृष्ण को पाया, आप और मैं भी उसी प्रेम की परंपरा से श्री कृष्ण को पा सकते हैं। प्रेम किसी का खंडन नहीं करता, प्रेम किसी की निंदा नहीं करता, प्रेम किसी का अनादर नहीं करता। हाँ, इतना अवश्य है, प्रेम एक के अतिरिक्त किसी और को देखता भी नहीं, प्रेम एक के अतिरिक्त किसी को जानता भी नहीं, जानना चाहता भी नहीं। तो मैं आपसे यही कहूंगा कि मन ही मन, मन ही मन सबको नमस्कार करते हुए, पर अपने ही सिद्धांत का, अपने ही गुरु के बताए मार्ग का पूर्ण रूपेण पालन करने का प्रयास करना चाहिए। एक प्रश्न मुझसे पूछा है किसी ने आ, करनाल से, आप पूछ रहे हैं कि धाम से बाहर रहते हुए साधक धाम वास का आनंद या धाम वास का लाभ कैसे प्राप्त करें। श्री ध्रुवदास जी इसका बड़ा सुंदर उत्तर देते हैं। वो कहते हैं, वृंदावन को नाम रट, वृंदावन को देख, वृंदावन सो प्रीति कर, वृंदावन उर्लेख। जैसे आप अपने घर में अगर अपने प्रभु को विराजमान करके उनकी सेवा करते हैं तो इसी भाव से ही तो सेवा करते हैं ना कि प्रभु यहाँ विराजमान है। उसी भाव से तो आप उनका श्रृंगार करते हैं, उसी भाव से तो आप उनको भोग लगाते हैं, उसी भाव से आप उनकी सेवा करते हैं ना कि आ, मान लीजिए आप अपने घर में राधा वल्लभ लाल की सेवा करते हैं तो इसी भाव से ही तो सेवा संपन्न हो पाती है ना कि राधा वल्लभ लाल यहाँ पर विराजमान है और मेरी सेवा स्वीकार कर रहे हैं। तो जैसे भगवान नित्य हैं, वो कहीं पर भी विराजमान हो सकते हैं, कहीं पर भी उनकी अनुभूति की जा सकती है, ऐसे ही भगवान का नाम, भगवान का रूप, भगवान की लीला और भगवान का धाम, ये चारों तत्व नित्य हैं। कहीं भी किसी भी स्थान पर, कहीं भी किसी भी स्थान पर अनुभूति भी की जा सकती है, आस्वादन भी किया जा सकता है। भक्त लोग, संत लोग करते आए हैं। उसी के आधार पर मैं आपको ये बात कह रहा हूं कि वृंदावन शतलीला का यदि आप चिंतन करें, दर्शन करें, तो आप पाएंगे ध्रुवदास जी ने अनेक विधियां बताई हैं, कहीं पर भी रहते हुए, कहीं पर भी रहते हुए किस प्रकार धाम का वास, कहीं पर भी रहते हुए किस प्रकार धाम के भाव का, धाम के भाव का संग किया जा सकता है। तो धाम नित्य है। आप कहीं संसार के किसी भी कोने में रहते हुए आप नाम के आश्रय से, गुरु द्वारा प्रदत्त भावना का आश्रय लेकर आप धाम का अनुभव भी कर सकते हैं, धाम का आस्वादन भी कर सकते हैं। इसमें कोई संशय नहीं है, कोई संशय नहीं है। मैं तो आ, आपको ये कहूंगा, कभी मन से धाम से दूर होइए ही नहीं, सदा मन से निकट बने रहिए। सदा मन से प्रभु के पास बैठे रहने का नाम ही उपासना है। अगर आप उपासना शब्द का संधि विच्छेद करें ना, if, if I, uh, explain the grammatical meaning of the word upasana, तो उसका अर्थ है ये पास बैठे रहना, पास बैठने का नाम ही उपासना है। तो मन से सदा, मन से सदा श्री जी के नाम के, श्री जी के रूप के, अ, श्री जी के लीला चिंतन के निकट रहने का अर्थ ही उपासना है। और ऐसा मैंने कहा, अगर प्रभु को प्र-, कहीं पर भी विराजमान कर कर उनकी सेवा की जा सकती है, तो फिर उस, अ, प्रभु से संबद्ध इस दिव्य धाम का भी कहीं पर भी भजन किया जा सकता है, चिंतन किया जा सकता है, दर्शन किया जा सकता है, आस्वादन किया जा सकता है, कोई संशय नहीं है इसमें। इसके बाद, अ, मेरे पास प्रश्न आया है पुणे से। आपने कहा कि, अ, मैं आध्यात्म में रुचि रखती हूं पर पति बिल्कुल नहीं रखते। दो बालक हुए और मुझे ऐसे लगता है क्योंकि मैंने, अ, गर्भकाल में सतत भगवत स्मरण किया तो मुझे ऐसा लगता है कि ये, ये दोनों बालक, ये दोनों बालक शुद्ध आत्माएं हैं, अ, पर कहीं ना कहीं पति का व्यवहार ये बताता है कि वो उन्हें जीवन की किसी दूसरी ही दिशा में ले जाना चाहते हैं। मैं चाहती हूँ कि बालक संस्कारी बने, पर पारिवारिक वातावरण बिल्कुल इसके प्रतिकूल है। देखिए, आप माता हैं और बालक का सबसे पहला गुरु माता होती है, बालक पर सबसे पहला अधिकार माता का होता है, और पिता कोई भी संकल्प करे, ये बात तो मैं आपको अपने अनुभव से बता सकता हूं, पिता कैसा भी हो, कैसा भी संकल्प करे, पर यदि माता निष्ठा से, पर यदि माता संकल्पबद्ध होकर ये विचार, ये शुभ संकल्प अपने मन में धारण करे कि बालक सदाचारी बने, बालक संस्कारी बने, बालक पवित्र जीवन ब-, अ, जिए, तो प्रकृति को माता का सहयोग करना पड़ता है। आप बिल्कुल विचार ना करें कि घर की परिस्थिति, अ, कैसी है, कौन क्या कर रहा है। आप अपने संकल्प पर दृढ़ रहिए। आप अपने भीतर ये विचार सदा रखिए कि आपका बालक सदाचारी बने, संस्कारी बने। प्रभु से प्रार्थना करती रहिए। बालक के निमित्त आप माताएं, आप, आप जप कर सकती हैं, आप प्रार्थना कर सकती हैं। कभी विश्वास नहीं छोड़िएगा कि बाहर की, अ, प्रतिकूलता कहीं आपकी भावना को निस्तेज कर सकती है। कभी नहीं होगा ऐसा। मेरी बात का विश्वास रख सकती हैं आप। सतत प्रभु से प्रार्थना करिए, प्रकृति आपके लिए मार्ग अवश्य बनाएगी।
ये प्रश्न किसी ने पूछा है पंजाब से। आप पूछ रहे हैं आत्मसम्मान में और अहंकार में भेद क्या है? What's the difference between self respect and ego? अभिमान, अहंकार दूसरे को चोट पहुंचाता है, जबकि आत्मसम्मान की भावना में ऐसा नहीं होता। ये जरूर समझ लेना चाहिए कि आत्मसम्मान होता क्या है, आत्मसम्मान है क्या। बहुत बार हम जीवन में आत्मसम्मान की कामना दूसरों से ही करते रहते हैं। बहुत बार आप आ, मैं ऐसा कह बैठते हैं कि उसने आपकी मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट को हर्ट कर दिया। सेल्फ रिस्पेक्ट का अर्थ है आत्मसम्मान है कि आप अपने जीवन का कितना सम्मान करते हैं, आपके जीवन में आपके जीवन में अपनी अपनी आत्मा का कितना सम्मान है। जब आ, कुछ कहकर नहीं कर पाते आप, कहीं ना कहीं मुझे लगता है ये है आत्मसम्मान का खो जाना। आप अपने को दिया हुआ संकल्प पूरा नहीं करते, अपने को दिया हुआ वचन पूरा नहीं करते, ये है कहीं ना कहीं अपने आत्मसम्मान को अपने हाथ से क्षति पहुंचाना। आत्मसम्मान तो सदा अपने गुण की, गौरव की वृद्धि करता है और किसी के लिए कभी कष्टदायी नहीं होता, जबकि बिल्कुल ठीक उसी के जैसा दिखने वाला अभिमान, ये बात आपकी ठीक है क्योंकि दोनों बिल्कुल एक से दिखाई पड़ते हैं, बिल्कुल उसी की तरह दिखने वाला अभिमान स्वयं को भी भीतर से सताता है और किसी अन्य के लिए भी कष्ट का कारण बनता है। एक प्रश्न जो मेरे पास लखनऊ से आया, आपने पूछा कि श्री गोस्वामी तुलसीदास जी सगुण उपासना की बात करते हैं, श्री गुरु नानक देव जी महाराज के शब्दों को यदि ध्यान से देखें तो वो निर्गुण की बात करते हैं और वो कहते हैं कि सगुण किसी भी दृष्टि से उचित नहीं है। कबीर भी कुछ कुछ इसी प्रकार की बात करते दिखाई पड़ते हैं। जब सबके मन में एक ही सत्य का प्रकाश है, फिर ये भिन्न भिन्न शब्द, ये भिन्न भिन्न विचार क्यों? देखिए, आज के सत्र में आरंभ में मैंने आपको इसका उत्तर दिया कि एक ही सत्य तत्व, एक ही हित तत्व अनेक अनेक आचार्यों के रूप में प्रकट होता है, क्योंकि अनेक अनेक जीव हैं, उनकी अनेक अनेक रुचियां हैं। एक ही माता और पिता से जन्म लेने वाले दो बालक, उनका स्वरूप अलग होता है, उनका स्वभाव अलग होता है, उनकी वृत्तियां, उनकी रुचियां अलग होती हैं। ऐसे ही आप और मैं, हम सब भी हम सब भी बालक तो एक ही जननी के हैं, एक ही पिता के हैं, लेकिन आपकी मेरी स्वाभाविक वृत्तियां, रुचियां अलग अलग हैं, भिन्न भिन्न हैं। भिन्न भिन्न रुचियों का पोषण करने के लिए भिन्न भिन्न भक्त भिन्न भिन्न भावनाओं का पोषण करते हुए दिखाई पड़ते हैं। पर यदि बहुत गहन में जाकर आप, हाँ हो सकता है उनके शब्द देखने से मन में द्वंद्व हो सकता है, लेकिन कभी आप गहन उतर कर यदि आप उनकी भावना का दर्शन करेंगे, उनके हार्द का दर्शन करेंगे, तो कहीं कोई दुविधा नहीं है, कहीं कोई द्वंद्व नहीं है। आपको एक छोटी ऐसी घटना सुनाता हूं। जब श्री हरिराम व्यास जी वृंदावन आए तो हरिराम व्यास जी को कुछ ऐसा प्रसाद यहाँ से प्राप्त हुआ श्री हितरिवंश महाप्रभु की कृपा से कि उन्होंने उसके बाद सब भक्तों को ही अपना इष्ट आराध्य मानना आरंभ कर दिया। तो व्यास जी ने अपनी वाणी में सब भक्तों की महिमा लिखी। एक बार व्यास जी भक्त महिमा का एक पद लिख रहे थे और पद लिखते लिखते व्यास जी के मन में श्री कबीर जी का स्मरण आया। पर व्यास जी ने एक क्षण के लिए अपने मन में विचार किया कि नहीं नहीं, कबीर जी रसिक संत नहीं है, वो तो निर्गुण के उपासक हैं, तो उनका नाम यहां लिखने की क्या आवश्यकता है। तो व्यास जी कबीर जी का नाम लिखे बिना आगे बढ़ गए। थोड़ी सी देर के बाद व्यास जी को जो लीला दर्शन होता था, जो सतत श्री प्रिया प्रीतम का दिव्य लीला चिंतन व्यास जी के मनस में बना रहता था, व्यास जी को वो लीला दर्शन होना तत्काल बंद हो गया। और व्यास जी का तो जीवन ही था अपने मन मंदिर में प्रिया प्रीतम की छवि निरखते निरखते जीना। तो व्यास जी बिल्कुल जैसे जल के बिना मछली तड़पती है, ऐसे व्यास जी तड़पने लगे, ऐसे व्यास जी आकुल व्याकुल हो गए। संध्या समय व्यास जी पहुंचे अपने गुरु श्री हितरिवंश महाप्रभु के चरणों में। श्री महाप्रभु ने कहा, आप जैसा, आप जैसा परम भागवत यदि इस कष्ट को पा रहा है तो एक ही कारण हो सकता है, आपसे जाने अनजाने किसी भक्त का अपराध हुआ है। व्यास जी ने खूब विचार किया कि मुझसे ऐसा कौन सा व्यवहार बन पड़ा जिसके कारण मुझे, मुझे ये दंड मिल रहा है। तो व्यास जी ने जब बड़ा गहन चिंतन किया तो व्यास जी ने हित महाप्रभु से कहा कि हाँ, आज जब मैं भक्त महिमा का एक प्रसंग लिख रहा था तो कहीं कबीर जी के लिए मेरे मन में कुछ ऐसा भाव आया कि नहीं नहीं, वो तो सगुण उपासक नहीं है, वो तो रसिक भक्त नहीं है, निर्गुण भक्त है, तो मैं उनका नाम छोड़कर आगे बढ़ गया। श्री महाप्रभु ने कहा बस यही अपराध आपसे हुआ है, अभी जाइए कबीर जी से क्षमा याचना करिए। और श्री व्यास जी श्री यमुना के किनारे बैठकर श्री कबीर जी का स्मरण करने लगे। श्री कबीर जी ने व्यास जी को दर्शन दिया और मुस्कुराते हुए कहा कि हम वही कहते हैं जो प्रभु हमसे कहलाना चाहते हैं। भक्त तो निमित्त मात्र होकर, वो तो भगवान का लीला यंत्र होकर इस संसार में आता है। उन सबका हार्द एक है, उन सबका हार्द एक है, सत्य दो हो ही नहीं सकते, एको हम द्वितीय नास्ति। पर उपनिषद कहता है एकम सद विप्रा बहुधा वदंती, एक सत्य को भांति भांति से आ, कहने का प्रयास किया जाता रहा है और किया जाता रहेगा।
एक बात इसमें और कि कभी-कभी जैसे कबीर जी कभी-कभी मूर्ति पूजा के विरोध में बोलते दिखाई पड़ते हैं, दिखाई पड़ते हैं, बोले नहीं है, आपको मुझे दिखाई पड़ेंगे। जैसे कबीर एक जगह पर कहते हैं कि पाथर पूजे हरि मिले तो मैं पूजू पहाड़। वो कह रहे हैं अगर पत्थर की पूजा करने से भगवान मिलता है तो फिर ये छोटा सा पत्थर क्यों, बहुत बड़े पत्थर की पूजा करते हैं। पर आप थोड़ा चिंतन करिए, कबीर जी मूर्ति का विरोध नहीं कर रहे। मूर्ति पूजा के नाम पर उस समय उस काल में जो पाखंड हो रहा था, जो आडंबर हो रहा था, एक, एक, एक वर्ग विशेष के लोग धर्म पर अपना एकाधिकार समझने लगे थे, वो दीनहीनों का शोषण करने लगे थे, वो दीनहीनों का शोषण करने लगे थे छुआछूत के नाम पर, अस्पृश्यता के नाम पर, यानी कितने जीवों को लो रोज प्रताड़ित होना पड़ता था। तो कबीर जी ने कहीं मूर्ति पूजा का खंडन नहीं किया, मूर्ति पूजा के नाम पर होने वाले पाखंड और आडंबर का खंडन अवश्य किया है। और वो एक जागे हुए भक्त के जीवन में आपको सदा मिलेगा, जो जागा हुआ है। मैंने आज के संदर्भ में जब कुंभकर्ण और विभीषण की बात आई, जो व्यक्ति भीतर से जागा है, जिसने धर्म का मर्म जाना है, वो कभी व्यक्ति से संबंध नहीं बनाएगा, वो सत्य से संबंध बनाएगा। वो उसी पक्ष में खड़ा होगा जहां पर सत्य खड़ा है। उसके विरोध में कभी-कभी वो मुखर होकर बोलता भी दिखाई पड़ेगा, उसके विरोध में कभी-कभी, कभी-कभी वो निर्भय होकर, निर्भय होकर प्र-, प्रतिवाद करता भी दिखाई पड़ेगा, विरोध करता भी दिखाई पड़ेगा। क्यों? क्योंकि वो सत्य के पक्ष में खड़ा है। तो कबीर जी, कबीर जी युग प्रवर्तक महापुरुष थे, नानक युग प्रवर्तक संत हुए हैं, ऐसे लोग युग पुरुष हुए हैं। उन्होंने जो कहा है सबका हार्द एक है, उसी सत्य की बात सबने कही है। लेकिन कभी-कभी समय की आवश्यकता को देखते हुए कभी-कभी आपात धर्म हो जाता है, कभी-कभी आपातकाल की अवस्था आ जाती है। मैंने सदा कहा कि भाई आ, आ, दूर रहिए मोबाइल से। हालांकि मैं जब कहता हूं दूर रहिए तो मेरा कहने का तात्पर्य होता है कि उसका संयम से प्रयोग होना चाहिए। उसे कभी मैंने पूर्ण रूप से निषेध करने के लिए नहीं कहा, लेकिन कभी भजन में बैठे, साधन में बैठे, सत्संग में बैठे तो जरूर उससे एक नियत दूरी बनाकर रखनी चाहिए। पर आज भाई समय ऐसा आया, मुझे ही प्रयोग करना पड़ रहा है, मुझे ही प्रयोग करना पड़ रहा है। इसी के माध्यम से आपके प्रश्न मुझ तक आ रहे हैं और कहीं मैं अपना उत्तर आप तक पहुंचा पा रहा हूं। तो कभी-कभी एक, एक धर्म में भी एक, एक आपातकालीन अवस्था आती है, it's like emergency. आपको, आपको नियम, आपको विचार बदल देने पड़ते हैं। वो एक समय ऐसा था जब मूर्ति पूजा के नाम पर शोषण हो रहा था, जब मूर्ति पूजा के नाम पर प्रताड़ित किया जा रहा था, शोषित किया जा रहा था एक, एक दीन वर्ग को, तो कबीर जी उसका विरोध करते हैं। नहीं तो नानक, तुलसी, मीरा, सूर, कबीर, रैदास और जिन जिन भक्तों का, जिन जिन भक्तों का नाम मैं जानता हूं, आप जानते हैं, वो सब सबने उसी सत्य को पाया है, प्रेम के पथ से ही पाया है। और सत्य दो नहीं होते, भिन्न भिन्न रुचियों का पोषण करने के लिए उसे भिन्न भिन्न प्रकार से कहा जाता है। आज के लिए इतना ही, आ, कल फिर मिलेंगे। आ, एक छोटी सी बात और मैं कहता चलूं, मैंने पहले ही कहा था कि भाई there should be no personal queries, कोई निजी प्रश्न यहाँ पर ना आए, ना आपके जीवन से संबंधित ना मेरे जीवन से संबंधित। ये समय, ये समय साधकों से संवाद का है। आ, मेरे पास तो नहीं आते, लेकिन आ, मेरी टीम आ, पहले से ही उसे फिल्टर करके मेरे पास में भेजती है। मेरे पास तो जो साधक आ, साधकों की जिज्ञासा है, जो साधना से संबंधित प्रश्न है, वही आते हैं। लेकिन मुझे आज सुनने को मिला कि बड़े सारे प्रश्न बिल्कुल अनर्गल हैं, they are so irrelevant questions, निजी जीवन से संबंधित हैं। एक ने तो आज ये पूछा कि आपने कहा अपने निजी जीवन से मत पूछिए, तो आपके निजी जीवन से संबंधित तो पूछ सकते हैं, ना मेरा ना आपका। निजी प्रश्न यहाँ पर नहीं आए तो अच्छा है। आ, मुझे कोई कष्ट नहीं है, लेकिन मेरी टीम के लोगों को थोड़ा मेहनत करना पड़ता है उसको फिल्टर करने के लिए। मुझ तक कुछ नहीं आता, मैं तो केवल वही प्रश्न देखता हूँ जिसका मुझे उत्तर आपको देना है। तो थोड़ा सा प्रयास करें कि साधना से संबंधित ही जिज्ञासा यहाँ पर आए। आप सबको बहुत बहुत शुभकामना। सादर हरिस्मरण, श्री हरिवंश, प्रणाम।